Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वागत है। और आप लोग ये हेडिंग तो देख ही रहे होंगे, तो ऑब्वियसली जो एमबीए और बीटेक वाले बच्चे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी आज की जो है बहुत ही बड़ी अपडेट आप कह सकते हो और बहुत बड़ी खुशखबरी आप कह सकते हो कि जो बच्चे एमबीए कर लेते हैं और बीटेक करने के बाद सोचते हैं कि क्या हम टीचिंग लाइन में जा सकते हैं, क्या हम सरकारी शिक्षक बन सकते हैं, तो उनके लिए बहुत ही बड़ी घोषणा गवर्नमेंट ने की है और बहुत ही अच्छी पहल है। और उन बच्चों के लिए जो बार बार मुझसे भी कहते थे मैम एमबीए करने के बाद क्या हम कर सकते हैं, कि हम पीजीटी के लिए एलिजिबल हैं या नहीं हैं, बट फाइनली जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप भी जो है सरकारी शिक्षक बन सकते हैं। तो सारी पूरी डिटेल को अच्छे से, पूरी न्यूज़ को डिटेल में देख लेते हैं। नई दिल्ली वरिष्ठ स्वागतम। देश में शिक्षकों की ही नहीं बल्कि गुणवत्तापूर्वक शिक्षकों की भी कमी है। कारण देश में बेहतर शिक्षक तैयार करने का कोई मापदंड नहीं है। दिल्ली अब पूरे देश के सामने ये मानक स्थापित करने जा रही है जिसमें न सिर्फ रेगुलर कोर्स करने वाले बल्कि उच्च शिक्षा प्राप्त जैसे एमबीए, बीटेक करने वाले छात्र भी एक साल का विशेष डिप्लोमा करके शिक्षक बन सकेंगे। यानी कि उन लोगों को जो है एक साल का डिप्लोमा करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो शिक्षक बन पाएंगे। ठीक है, यह बातें दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने सोमवार को विधानसभा में, यानी कि कल के ही न्यूज़ है, दिल्ली शिक्षक विश्वविद्यालय की स्थापना को लेकर सदन में विधेयक पेश करते हुए कही। सिसोदिया जी ने कहा कि हम सिर्फ पढ़ाएंगे नहीं बल्कि प्रशिक्षण ले, ले रहे लोगों को सीधे स्कूल में अटैच करेंगे, जिससे वह किताबी ज्ञान के साथ प्रायोगिक तौर पर शिक्षण कार्य को सीख सकें। बेहतर प्रशिक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय शिक्षाविदों को भी जोड़ा जाएगा। जैसे आप एमसीए करते हो, बीटेक करते हो, वहाँ छः महीने जो है आपको कंपनी में एज ए आपको जो है वहाँ पर आपको प्रोजेक्ट बनाना पड़ता है, तो कंपनी में जाना पड़ता है। ठीक है, तो ऐसे ही हो सकता है उच्च शिक्षा वाले भी डिप्लोमा कर कर करके बन सकेंगे शिक्षक, क्योंकि भाई कहते हैं कि भाई आपने बीटेक कर लिया है तो आप जो है प्राइवेट सेक्टर में ही जाएंगे, ये जाएंगे, वो जाएंगे, लेकिन अब जो है लोगों का नज़रिया चेंज हो रहा है। ठीक है, मनीष सिसोदिया जी ने कहा कि पूरे देश में मैंने देखा है कि एमबीए बीटेक करने वाले अनुभव के आधार पर स्कूलों में बतौर शिक्षक काम कर सकते हैं। वे एक दो साल तक पढ़ा सकते हैं पर स्थायी स्थायी तौर पर नहीं कर सकते। ऐसे युवा और उच्च शिक्षा वाले लोग जिसमें जिनमें शिक्षक बनने की क्षमता है, जिन्होंने एमबीए बीटेक किया है, वह शिक्षण कार्य से जुड़ें। इसके लिए विशेष तौर पर एक साल का डिप्लोमा कोर्स डीटीयू में कराया जाएगा। ठीक है, ऐसे तैयार होंगे शिक्षक। डीटीयू में ऐसे शिक्षकों की भर्ती होगी जिन्होंने विदेशी विश्वविद्यालयों के साथ काम किया हो। विश्वविद्यालय प्री सर्विस शिक्षक बनने के लिए तैयार हो रहे हैं और इन सर्विस स्कूलों से कार्यरत शिक्षक शिक्षकों की जरूरत के मुताबिक मदद करेगा। दिल्ली शिक्षक विश्वविद्यालय में छात्रों को विभिन्न सम्मेलनों और इंटरेक्टिव सत्र के साथ दुनिया भर के शिक्षकों के साथ जुड़ने का मौका मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बारहवीं के बाद दाखिला चार साल का कोर्स होगा। देश भर के देश भर में शिक्षक बनने के लिए स्नातक करने के बाद बीएड या बीटीसी करना होता है। डेफिनेटली भी अगर आप कुछ भी करते हो, देखो कंप्यूटर साइंस के लिए एक्सेप्शन है, अदरवाइज बीएड कंपलसरी है सभी के लिए। अगर आप ट्वेल्थ क्लास यानी कि जेबीटी टीचर बनते हैं तो आपको जो है जेबीटी करनी होती है ना, प्राइमरी टीचर बनते हैं तो आपको जेबीटी करना ज़रूरी है। वैसे अगर आप सिक्स टू एट या फिर ऊपर जो भी आप टीजीटी या पीजीटी टीचर्स बनते हैं तो आपका जो बीएड है वो कंपलसरी होना चाहिए, ठीक है। तो दिल्ली प्रशासन विश्वविद्यालय में चार साल का इंटीग्रेटेड पाठ्यक्रम होगा, जिसमें बारहवीं के बाद प्रवेश परीक्षा के आधार पर दाखिला दिया जाएगा। दूसरे राज्यों में स्नातक और बीएड करने में पाँच साल का समय लगता है, डीटीयू में यह चार साल में होगा। इन्हें स्कूलों के साथ अटैच किया जाएगा। साथ ही जहाँ जगह होगी वहाँ इनको मतलब एक तरीके से अच्छा है कि भाई ये जो है इनको एक्सपीरियंस हो जाएगा, क्योंकि भाई टीचिंग जो है एक बहुत ही बड़ी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि भाई जब हम किसी को पढ़ा रहे हैं उसको कितना ज्ञान मिल, मतलब वो कितना समझ पा रहा है, है ना। सिर्फ एक ड्यूटी पूरी करना वो एक अलग वो है। अगर आप उसको अपनी जिम्मेदारी, अपना पैशन समझ के पढ़ाते हैं तो वो एक इंटरेस्ट अलग ही होता है, जिससे आप बच्चों को बेहतर उनका भविष्य बना पाएंगे, ठीक है। तो भाई जब आप साथ के साथ करवाएंगे तो आपको भी समझ में आएगा कि आपका कितना इंटरेस्ट है। अगर आप उसको बर्डन के साथ पढ़ा रहे हैं it's mean कि आपका टीचिंग में कोई इंटरेस्ट है ही नहीं, ठीक है। अगर आप उसको मज़े लेके या फिर अपना जो है पैशन समझ के पढ़ा रहे हैं तो डेफिनेटली जो है आप टीचिंग के लिए ही बने हैं, ठीक है। पाँच हज़ार सीट, सीटों के लिए दो हज़ार बाईस तेईस शैक्षणिक सत्र में दाखिले होंगे। पाँच करोड़ फंड की व्यवस्था की गई, सौ करोड़ रुपए सालाना चाहिए। पंद्रह शिक्षकों के पद दिल्ली में भरे जाएंगे। ग्यारह लाख शिक्षकों की कमी देश में, ठीक है। इतने शिक्षकों की कमी है, लेकिन ये वैकेंसी आउट करना बिल्कुल नहीं चाहते हैं ना। वही है कि भाई काम चल रहा है, ठीक है, हम क्यों सैलरी दें। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पता नहीं क्या मेंटलिटी बन गई है, सोचते हैं कि भाई कॉन्ट्रैक्चुअल बेस से ही काम चल जाएगा, हमें आधी सैलरी पे टीचर्स मिल रहे हैं तो हम क्यों जो है उनको पूरी सैलरी दें। तो पता नहीं गवर्नमेंट का भी क्या फंडा हो रखा है। बट फाइनली जो है अगर आप एम टेक बी टेक वाले हो तो भाई एक साल का कोर्स कीजिए और जो है आप टीचर बन सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। साथ में जो है यहाँ पर आपको बता भी रखा है कि दो हज़ार बाईस तेईस से जो है दाखिले होंगे, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर किसी बच्चे को कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.